This story is about Akbar and Birbal, a vessel of wisdom. Akbar Birbal की कहानी, बुद्धि से भरा हुआ बर्तन। नमस्ते, कहानी शुरू करते हैं। कई साल पहले की बात है, राजा अकबर और उनके प्रिय Birbal के बीच किसी बात को लेकर मनमुटाव हो गया। इसके चलते राजा ने Birbal को राज्य से कहीं दूर जाने की सजा दे दी। इस परिस्थिति में भी Birbal ने हार नहीं मानी और उन्होंने किसी अन्य गांव में जाकर वेश बदलकर खेती करना शुरू कर दिया। अब वह एक किसान के रूप में अपना जीवन गुजारने लगे। शुरू में तो राजा अकबर के लिए सब कुछ सामान्य सा था, लेकिन कुछ ही दिन बीते थे कि राजा को अपनी गलती का एहसास होने लगा। वह अपनी दैनिक दिनचर्या में Birbal को याद करने लगे थे। जब भी उनके समक्ष कोई मुश्किल या परेशानी आती तो उन्हें Birbal की कमी खूब खलती थी। एक दिन राजा अकबर से रहा नहीं गया। उन्होंने अपने सेनापति को बुलाया और उन्हें Birbal को ढूंढकर वापस लाने का आदेश दिया। राजा की आज्ञा अनुसार हर गांव, हर गली में Birbal की खोज शुरू की गई। सभी सैनिकों ने हर एक कोने को छान मारा, लेकिन वे Birbal को ढूंढ ना सके। राजा को जब इस बात की जानकारी मिली तो वे बड़े निराश हुए। अब Birbal से मिलने की उनकी बेचैनी और बढ़ने लगी थी। अचानक राजा के मन में एक उपाय आया। उन्होंने आदेश दिया कि सभी गांव के मुखिया को संदेश भेजा जाए कि उन सभी को एक बर्तन के अंदर बुद्धि डालकर राजा को भेजना होगा। जो भी इस आदेश को पूरा नहीं करेगा उसे इसके बदले एक बर्तन में हीरे जवाहरात भरकर राजा को भेजना पड़ेगा। सभी गांववासी राजा के इस अजीबोगरीब आदेश को सुनकर परेशान थे। सभी यह सोचकर हैरान थे कि बुद्धि को किस तरह एक बर्तन में भरा जाए। बुद्धि तो सभी के पास उपलब्ध थी, लेकिन उसे किस तरह एक बर्तन में डालना है, यह सोचकर सभी परेशानी में थे। ऐसा न कर पाने की अवस्था में उन्हें उसी बर्तन को कीमती हीरे जवाहरात से भरना था, जो कि इससे भी बड़ी समस्या थी। वहीं जिस गांव में Birbal एक सामान्य किसान का वेश बनाकर रह रहे थे, वहां भी राजा का ये आदेश चर्चा का विषय बना हुआ था।
गांव के सभी बड़े बुजुर्ग निराश होकर बैठे थे कि वहां Birbal आए और उन्होंने कहा वह इस समस्या का समाधान निकाल सकते हैं। पहले तो किसी को भी इस बात का यकीन नहीं हुआ, लेकिन उनके पास Birbal पर विश्वास करने के अलावा और कोई रास्ता नहीं था, इसलिए इस काम की बागडोर Birbal को सौंपी गई। उस वक्त गांव में तरबूज की फसल उगाने का समय था। Birbal ने तरबूज के पौधे की एक बेल को एक बर्तन में डाला। धीरे-धीरे उस बेल में तरबूज का फल लगने लगा और समय के साथ ही तरबूज ने बर्तन का आकार ले लिया। जैसे ही बर्तन तरबूज से पूरा भर गया, Birbal ने बेल को फल से अलग किया और उस बर्तन को तरबूज समेत राजा के दरबार में भिजवा दिया। साथ में यह संदेश भी भेजा कि उस बर्तन के अंदर बुद्धि भरी हुई है और राजा को बर्तन को बिना तोड़े ही बुद्धि को निकालना होगा। जैसे ही राजा ने तरबूज से भरा हुआ बर्तन देखा व उसे निकालने की शर्त सुनी तो उन्हें यकीन हो गया कि ऐसा विचार केवल Birbal का ही हो सकता है। उन्होंने जल्दी से अपना घोड़ा मंगवाया और Birbal को अपने साथ वापस लाने के लिए गांव की ओर चल दिए। इस कहानी से हमें यह शिक्षा मिलती है कि हर मुश्किल सवाल का कोई ना कोई जवाब जरूर होता है। हमें केवल थोड़ा हटकर सोचने की ज़रूरत होती है। कहानी पसंद आए तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें।